नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का SaudaGhar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, ये sawal jawab का उनहत्तरवां एपिसोड है, जहां पर होते हैं आपके सवाल और SaudaGhar के जवाब। इस बार भी हमने आप लोगों के काफ़ी सवाल लिए हुए हैं और आप लोगों के मन में जो भी दुविधा है उसे कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं, जिससे शॉर्ट वीडियो के माध्यम से या फिर डेडिकेटेड वीडियो बना के या फिर sawal jawab के एपिसोड में आप लोगों के समस्याओं को लेके उसे जल्द से जल्द सॉल्व किया जाए। तो अपना जो भी समस्या उसे कमेंट में जरूर लिखें। यदि आपको SaudaGhar का प्रयास पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि आपने अपने चैनल SaudaGhar को Subscribe नहीं किया है तो कर लें, जिससे पुणे शहर से जुड़ी जानकारियाँ, Real Estate से जुड़ी जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहें। पहले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल है साहिल कौड़िया जी का और इनका सवाल है, could you please tell us the RERA law which talk about how much money as per RERA a builder can take from a buyer till he completes all his slab. देखिए, अगर आप स्लैब की बात करेंगे तो इस पे थोड़ा सा अगर हम समझें तो बुकिंग से पहले वो दस परसेंट ले सकता है। दस परसेंट लेके stamp duty रजिस्ट्रेशन आपको पे करना होता है, उसे पे करके आप एग्रीमेंट करा लेते हैं और जैसे ही एग्रीमेंट आपका कंप्लीट होता है ट्वेंटी परसेंट एडिशनल आपको पे करना होता है एग्रीमेंट के जस्ट बाद, यानी कि total thirty percent after the agreement, दस परसेंट बिफोर द एग्रीमेंट, यानी कि, अ, between the agreement executed and booking done. तो उसके बीच में आपने दस परसेंट दिया, एग्रीमेंट होते ही आपने बीस परसेंट दिया, तीस परसेंट चला गया। अगला वो कब डिमांड कर सकता है? जैसे ही उसका प्लिंथ वर्क हो जाता है, अगला पंद्रह परसेंट का डिमांड वो आपसे कर सकता है, यानी कि टोटल फोर्टी फाइव परसेंट आपके जेब से निकल जाते हैं, चाहे वो अपने पॉकेट से आप दे रहे हो यानी कि आपका ओन कंट्रीब्यूशन हो, या फिर आप उसे लोन डिसबर्स करा के लेते हैं। अगला स्लैब यानी कि जब वो पूरा का पूरा स्लैब कंप्लीट कर लेता है बिल्डिंग का, जिस बिल्डिंग में आपका फ्लैट है, तो सत्तर परसेंट वो आपसे डिमांड रेज कर सकता है, यानी कि टोटल सत्तर परसेंट। ऐसा नहीं कि जो आपसे पहले ले लिया फोर्टी, अ, फोर्टी फाइव परसेंट उसके बाद सत्तर, नहीं, टोटल सत्तर परसेंट का वो डिमांड आपसे रेज कर सकता है। अब यही बात आती है प्लिंथ यानी कि फोर्टी फाइव परसेंट, उसके बाद आपका सीधा पूरा स्लैब कंप्लीट होने पे सत्तर परसेंट आपसे मांगा जा रहा है, तो गैप कितना है पच्चीस परसेंट का। तो उस पच्चीस परसेंट को builder दो हिस्सों में भी डिवाइड कर सकता है, लेकिन सत्तर परसेंट होना चाहिए पूरा स्लैब कंप्लीट होने के बाद। उसके बाद जब उसमें सैनिटरी फिटिंग्स लगनी चालू हो जाती हैं, डोर लगने चालू हो जाते हैं, तो एडिशनल फाइव परसेंट। इसके बाद का जो स्लैब है आपका ये पाँच पाँच परसेंट का ही होता है। तो अब आप ये मान के चलिए कि आपका जो सवाल है आप सीधा पूछ रहे हैं till he completes all his slab, तो टोटल स्लैब कंप्लीट होने पे सत्तर परसेंट वो आपसे डिमांड कर सकता है एज पर RERA. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। याहिल मदाकिया जी हैं, इनका सवाल है, hello sir, thank you so much for all your great videos. I have question related to tax. I receive TDS payment related details from builder. They said that we already pay TDS during demand and I will have to claim that.
Can we give more details about that? इसके बाद एक सवाल आपका और भी है, उसे लेते हैं, पहले इसका जवाब आपका दे देते हैं। देखिए, जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं जिसका एग्रीमेंट वैल्यू 50 लाख से ऊपर है, यानी कि 50 लाख है या उससे ऊपर है, तो टीडीएस जो है आपको कट करना होता है और आपको पे करना होता है builder के इनकम टैक्स अकाउंट में। तो आपके लिए वो जो डेवलपर है वो टीडीएस नहीं पे करेगा और ये 1% टीडीएस होता है। मान लीजिए कि आप जो है 60 लाख की प्रॉपर्टी खरीदते हैं और 10 लाख रुपए, अ, builder को आप पे कर रहे हैं, तो उस 10 लाख का 1% आपको डिडक्ट करके उनके ही इनकम, उनका टीडीएस के अकाउंट में उनको पे करना होगा। यानी कि आप डेवलपर को एडवांस, डेवलपर के, अ, अकाउंट में एडवांस टैक्स आप पे कर रहे हैं। तो कई बार क्या होता है, बहुत से डेवलपर इसे आपके बिहाफ पे खुद ही पे करते हैं। तो वैसा ही सिचुएशन यहाँ पे होगा, जितना जितना आप पेमेंट करते जाते हैं, यानी कि प्रो रेटा बेसिस पे वो 1% टीडीएस कट करके उन्हीं के टीडीएस अकाउंट में जमा कर दिया जाता है। तो अब इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। डेवलपर आपके, अ, टीडीएस के अकाउंट में नहीं पे कर रहा है कि आपका जो है जब आप इनकम टैक्स रिटर्न भरने जाएंगे तो उसमें आप क्लेम करें, ऐसा नहीं है। जब वो डेवलपर जो है अपना इनकम टैक्स फाइल करेगा तो उसमें उसे वो सेटल करेगा टीडीएस को। जितने भी, अ, बायर को वो प्रॉपर्टी सेल कर रहा है, हर किसी के केस में यही होता है अगर प्रॉपर्टी की कास्ट 50 लाख के ऊपर हो। बीच में जब कोविड की सिचुएशन चल रही थी तो इसे रिड्यूस करके 0.75% कर दिया गया था, लेकिन दोबारा इसे 1% कर दिया गया है। यानी कि आपके जेब से जितना भी पेमेंट डेवलपर को जा रहा है उसका 1% वो अपने टीडीएस अकाउंट में जमा कर लेता है या आपसे कहता है कि आप उसे जमा करिए, यानी कि आपके टोटल पैकेज का ही हिस्सा है। ऐसा नहीं है कि 60 लाख की प्रॉपर्टी आपने ली, 1% टीडीएस उसका जो है 60,000 बना, तो ये 60 लाख 60,000 की प्रॉपर्टी नहीं हुई, वो 60,000 उसी 60 लाख के अंदर है। कई बार डेवलपर वो तुरंत सेटल कर देता है और कई बार उसे आपके लास्ट डिसबर्समेंट में सेटल करता है। मान लीजिए आपने 60,000 का टीडीएस अपने पॉकेट से भर दिया है और फाइनल डिसबर्समेंट आपको 2 लाख रुपए का देना है, तो 60,000 रुपये माइनस करके 1,40,000 ही आपको पेमेंट डेवलपर को करना है, क्योंकि 60,000 आपने टीडीएस के अगेंस्ट एडजस्ट कर लिया। तो इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट में लिख के जरूर बताइए। <clears throat> अगला सवाल आपका है, also can we get any tax benefit for under construction project 1.5 year for possession? Thank you so much once again. देखिए याहिल जी, बिल्कुल आप अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट पे भी टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं।
और ये आपका सवाल बड़ा अच्छा है और कोशिश ये रहेगी कि इस पर पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाया जाए, फिर भी शॉर्ट में यहाँ पे आप लोगों के सामने रख देते हैं। इसमें तीन चीज़ें जो है, तीन कैटेगरी जो है रखी हुई है गवर्नमेंट ने, इनकम टैक्स ने, जिसके तीन सेक्शन है। एक सेक्शन आपका आ जाता है एटीसी का, जो आप नॉर्मली भी सुनते होंगे, जिसके अंतर्गत आप पीपीएफ में जो भी पैसा जमा कर रहे हैं उसका डिडक्शन आप ले सकते हैं। कोई लॉन्ग टर्म एफडी है उसका आप ले सकते हैं। टैक्स सेविंग कोई शेयर आपने खरीदा हुआ है उसका भी एटीसी के अंतर्गत आपने, आप ले, आप लोग लेते होंगे, जिसकी लिमिट 1.5 लाख है। वैसे ही आपका जो है आ जाता है सेक्शन 24 और इसके अलावा है सेक्शन 80EEA। तो ये तीन ऐसी कैटेगरी है जिसके अंतर्गत हम टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। अब ये तीनों कैटेगरी को समझने के बजाय आप अंडर कंस्ट्रक्शन की बात कर रहे हैं तो अंडर कंस्ट्रक्शन में जो भी इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन, जब तक आपको प्रॉपर्टी नहीं मिल रही, यानी कि जब तक आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है, उस दौरान तक जितना भी टैक्स आपने पे किया है, एक साल में, दो साल में, तीन साल में, मैक्सिमम कैप पाँच साल का बनाया गया है, तो जो आपने टैक्स भरा है उसे पांच इंस्टॉलमेंट में डिवाइड कर दिया जाएगा। और जब आपको पोजीशन मिलेगा, जब आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा, उस साल से, उस फाइनेंशियल ईयर से, उस साल का जो कोटा है दो लाख रुपए का, जो कि 24 के सेक्शन 24 के अंतर्गत आता है, उसमें तो आप भरेंगे ही, प्लस जो आपका पांच इंस्टॉलमेंट बना है, मान लीजिए दो लाख जो है आपने इंटरेस्ट पे किया है ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन पीरियड, तो उस दो लाख को पांच हिस्सों में डिवाइड करके पहला हिस्सा जो है आप पे करेंगे जिस साल आपको पोजीशन मिल रहा है, जिस साल कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल रहा है। तो इस तरीके से है, जैसा मैंने आपको बताया कि इसका पूरा डेडिकेटेड वीडियो जब कवर करेंगे तो आपको तमाम चीज़ें मिल जाएंगी। इसमें आप stamp duty रजिस्ट्रेशन को भी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ डेढ़ लाख तक ही होता है। और जो ATEEA है, ऐसे लोग जिनका लोन डिसबर्समेंट एक अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2021 के बीच में हुआ है, यानी दो साल के अंतर, अंदर हुआ है, वो जो है डेढ़ लाख का एडिशनल जो है बेनिफिट ले सकते हैं, लेकिन stamp duty 45 लाख के ऊपर नहीं होनी चाहिए, यानी कि आपकी प्रॉपर्टी कॉस्ट जो एग्रीमेंट कॉस्ट है वो साढ़े चार करोड़ के ऊपर नहीं होना चाहिए। तो डेडिकेटेड वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा। मोटे तौर पे अभी जो आपने पूछा उसका जवाब मिल गया होगा आपको। मयूर सेजवाल जी हैं, इनका सवाल है, hello, in the floor plan given to me carpet area as per RERA it is 893 square feet, but when we calculate dimensions as per the room sizes enclosed balcony dimensions bathroom, it goes exactly 780 square feet. So there is difference of approx 113 square feet. Can you please provide your input as earliest?
Why so much difference here and builder is saying internal thickness of walls should also add in RERA carpet area. Mayur ji, इस सिलसिले पे हमने पहले डेडिकेटेड वीडियो बनाए हुए हैं, जिस समय काफ़ी कंफ्यूजन लोगों के बीच हो रहा था कि आखिर Rera carpet क्या है, builder carpet क्या है, टोटल यूजेबल एरिया क्या है, एनक्लोज बालकनी क्या है। उसका आई बटन पे लिंक चला देंगे वीडियो का, जिससे आप लोग उसे देख लें। पर इसको मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जैसे आपने कहा कि मैंने इनक्लोज बालकनी का भी डायमेंशन ले लिया, फिर भी वो 893 नहीं हो रहा है। अगर Rera carpet 893 है तो उसके अंदर एनक्लोज बालकनी का एरिया नहीं एडेड है, उसके अंदर किसी भी तरह की बालकनी, किसी भी तरह का टेरेस नहीं एडेड है। सिर्फ और सिर्फ जो आपका एक्सटीरियर वॉल है, सबसे आउटर वॉल है, उसके अंदर का जो एरिया है excluding terraces, enclose balcony and जो भी आपका, अ, बालकनी वगैरह भी दिया हो, ड्राई टेरेस वगैरह दिया हो, उसको हटा के जो अंदर का स्पेस है वो टोटल कारपेट एरिया के अंतर्गत आता है, भले ही वो इंटरनल वॉल क्यों ना ही हो। क्योंकि जब से RERA आया है इंप्लीमेंटेशन में फर्स्ट मई 2017 से, तब से ये रूल अप्लीकेबल हो गया है और आपका सिर्फ और सिर्फ जो एक तरीके से बिल्टअप एरिया है उसी को आप कारपेट एरिया कह सकते हैं, सिर्फ आपका आउटर वॉल अगर एक्सक्लूड कर लिया जाए तो। इस पे डेडिकेटेड वीडियो आप देख लीजिए, फिर भी कोई संशय है तो आप पूछ सकते हैं। इसे मोटे तौर पे आप ये कह सकते हैं कि अब का जो कारपेट एरिया है, पुराने समय का जो कारपेट एरिया है, मान लीजिए 700 स्क्वायर फीट का कोई पुराना यानी कि प्री RERA है, तो अब अगर आप साढ़े सात सौ, सात सौ साठ स्क्वायर फीट का फ्लैट लेते हैं तब जाके दोनों का इंटरनल यूजेबल स्पेस बराबर होगा, क्योंकि अब जो कारपेट एरिया आपको बताया जा रहा है उसमें इंटरनल वॉल का एरिया जुड़ा हुआ है। लगातार आप लोग जो है SaudaGhar के वीडियोस देखिए ज़रूर, क्योंकि हमने तमाम इस तरह के टॉपिक्स पे वीडियो बनाए हुए हैं, शायद वो आप लोगों से छूट गए होंगे, क्योंकि साढ़े छः सौ से ज़्यादा वीडियोस हमने अपलोड कर दिया है। उसमें तमाम आप लोग जो क्वेरीज आपके मन में उठ रही हैं वो कवर्ड हैं, उसे देखें। फिर भी कोई समस्या है तो कमेंट में लिख के ज़रूर बताएँ। आगे चलते हैं, विजय माने जी हैं, इनका सवाल है, extremely very good analysis sir ji, one of channel partner informed us that as per RERA VTP Belair possession is June 2023, but builder will deliver the flat latest by December 2022. However, as per your video, RERA possession date is December 2024. Thank God I watched your video just now. My question is that how can RERA change the possession date so frequently? Can you throw some light on this? How much trustworthy this builder is and his reputation, reliability in the market about his commitments? Shall be highly appreciate, Appreciated your valuable response at earlier, thanks and regards. Thank you so much Vijay ji. पहले तो आपने प्रोत्साहन दिया, आप बाकी वीडियोस भी आप लोग देख रहे होंगे, आपको अच्छा लग रहा होगा। देखिए, जहां तक बेलेयर का सवाल है और इसके पोजीशन डेट का है, ये सारे प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई हो रहा है। जो RERA पे पोजीशन डेट का एक्सटेंशन हुआ है, हमने कई बार बोला भी है, यह इस वजह से हुआ है क्योंकि आपका फोर्स मेजर क्लॉज में आ गया कोविड। दो बार लॉकडाउन लगे, एक बार 2020 में, एक बार इसी साल मार्च अप्रैल के दौरान। दोनों सालों में यानी कि पिछले साल और इस साल आपको छः छः महीने का एक्सटेंशन मिला है डेवलपर को महारेरा की तरफ से, और महारेरा ने इसे सारे वेबसाइट पे ऑटोमेटिकली अपडेट कर दिया गया है जहां पे पोजीशन डेट आपकी मेंशन होती है। लेकिन जहां पे बिल्डिंग पोजीशन डेट है उसे ऑटोमेटिक अपडेट नहीं किया गया है, उसे डेवलपर अपने एंड पे अपडेट कर सकता है। तो मान लीजिए जो इनका जून 2023 था, अब उसमें 12 महीने का एक्सटेंशन मिल जाएगा और उसमें कई टावर्स होते हैं, कई बार उनके बीच में छः छः महीने का डिफरेंस भी होता है। तो जितना भी उनका पोजीशन डेट था उसमें 12 महीने ऐड हो गए, छः छः महीने का एक्सटेंशन मिला के। जो आपने कहा इतने फ्रिक्वेंटली कैसे चेंज हो सकते हैं, वैसे महारेरा पे इतने फ्रिक्वेंटली चेंज नहीं होते हैं, लेकिन फोर्स मेजर क्लॉज आने की वजह से ये 12 महीने का चेंज हो गया। कोई अनअवॉइडेबल सिचुएशन है, मान लीजिए लेबर स्ट्राइक है, मटेरियल का ऐसा शॉर्टेज है जो एक तरीके से किसी को भी नहीं मिल रहा है, जिसमें डेवलपर का फॉल्ट नहीं है, ऐसी तमाम कैटेगरी बनाई गई है जिसके बेस पे डेवलपर पोजीशन को एक्सटेंड कर सकता है। जहां तक बात आप कर रहे हैं डेवलपर के रेपुटेशन के, ट्रस्टवर्दी के, तो एक बात तो है कि वीटीपी आज की डेट में पुणे में सेल करने में one of the top developer है। जहां तक रही बात टाइमली पोजीशन की, तो हमारे पास तमाम कॉल्स आते हैं, तमाम कमेंट आ रहे हैं कि कुछ एक प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो कमिटमेंट डेट से डिले हुए हैं, लेकिन अगर उसे हम महारेरा के पोजीशन डेट से देखें तो अभी डिले नहीं है। लोगों की शिकायतें भी यही हैं कि जो कमिटमेंट दिया गया उस पर डिलीवर क्यों नहीं हुआ, उसके तमाम कारण हो सकते हैं, डेवलपर इसे बता सकता है। पर ये कारण यह भी है कि कोविड की जो सिचुएशन रही जहाँ पे लेबर शॉर्टेज था, कई बार मटेरियल शॉर्टेज भी रहा, उसके चलते भी पोजीशन डिले हुए हैं। लेकिन आशा यही करेंगे कि जो पोजीशन डेट महारेरा पे दी गई है उसके अंदर ही पोजीशन आ जाना चाहिए। आगे चलते हैं, सुप्रिया जैन जी हैं, इनका सवाल है, thank you very much, what is meaning of code name Wonderland if the project name is Mantra Mesmer? Everywhere I see only ads of Wonderland and not Mesmer, please help me clearing this doubt, thanks again. देखिए सुप्रिया जी, जब भी आप, जैसे आप, आप लोग आईटी फील्ड से ज़्यादा लोग हैं जो वीडियोस देखते हैं, पुणे में भी इनकी संख्या काफ़ी मात्रा में है। अगर आप इसे ध्यान से देखें तो कोई जब सॉफ्टवेयर डेवलप किया जाता है, कोई प्रोजेक्ट बनाया जाता है, तो उसको एक कोड नेम दिया जाता है, उसके अंतर्गत उसकी बात की जाती है और वहीं से कहीं ना कहीं से प्रोटोटाइप लिया गया है Real estate में भी कि एक पूरे बड़े नाम को ना बताते हो, क्योंकि ये तो मंत्रा मेस्मर है, अगर आप डॉक्यूमेंट में जाएंगे तो उसमें बड़ा नाम भी हो सकता है, सिर्फ इसी डेवलपर के केस में नहीं है, किसी भी डेवलपर के केस में उसमें तमाम प्राइवेट लिमिटेड, एलएलपी कंपनियां हो सकती हैं, उसे कुछ भी नाम दिया जा सकता है पीछे एक्स वाई जेड। अब उतना बड़ा नाम अगर प्रमोट करेंगे तो किसी की जुबान पे नहीं आएगा, इसलिए उसे एक, एक वर्ड दे दिया जाता है जिससे उसे प्रमोट किया जाए। अभी कंस्ट्रक्शन शुरू नहीं हुआ है, जस्ट महारेरा आया है या कई बार आने वाला होता है और उसे धीरे धीरे, यानी कि ऑब्वियस है कि उसे किसी प्रिंट मीडिया में, किसी होर्डिंग के जरिए डायरेक्ट जो है प्रमोट तो नहीं कर सकते क्योंकि RERA आया नहीं है, लेकिन अगर वो कोड नेम है तो something coming up, Wonderland coming up in Keshav Nagar, X Y Z coming up in Keshav Nagar, ये तो कर सकते हैं आप कमिंग अप, पर उसमें ऐसा कुछ नहीं कि आप आइए खरीदिए। तो अभी प्रोजेक्ट चालू नहीं हुआ, इवन दो अगर RERA मिल भी गया है, सेल चालू भी किया गया है, तो प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन नहीं शुरू किया गया, एक सिंगल वर्ड से, कैची नेम से उसे प्रमोट किया जाता है, आप लोग लेते हैं और फिर एक बार उनके पास चांस होता है कि अगर नया फेज वो लॉन्च कर रहे हैं तो आप वो कोड नेम से भी लॉन्च कर सकते हैं या प्रोजेक्ट के नाम से भी उसे लॉन्च कर सकते हैं। तो ये एक तरीके से मार्केटिंग टैक्टिक्स ही आप इसे कह सकते हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। महारेरा के साइट पे आप लोग जाएंगे तो आपको उसका एग्जैक्ट नेम जो रजिस्टर है, चाहे वो प्राइवेट लिमिटेड हो, एलएलपी हो, उसका रियल नेम क्या है वो आपको मिल जाएगा। इसमें परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग जो भी प्रोजेक्ट में ख़रीद रहे होंगे, जाहिर सी बात है आप देख रहे होंगे कि वो लोकेशन आपके रहने लायक है कि नहीं है, वो उस builder की लिगेसी वैसी है कि नहीं जैसा आप जिस जगह पे आप ख़रीदना चाहते हैं, आपके बजट में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसका RERA रजिस्ट्रेशन है कि नहीं है, और अगर RERA रजिस्ट्रेशन है तो उस पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोडेड हैं उसे भी आप लोग स्टडी करते होंगे। जहां भी SaudaGhar की मदद लगे आप ले सकते हैं। हमने क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप डायरेक्ट उसे क्लिक करके अपने प्रॉब्लम को हम तक पहुंचा सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला सवाल है आसित गौड़ा जी का। I am Krishna, okay, यानी कि आपके चैनल का नाम अलग है और आपका नाम अलग है। I am Krishna, a defence employee. I want my personal home but I can not decide which one I should go for, flat और लैंड। देखिए कृष्णा जी, अगर आप रिटायर हो चुके हैं और आपको लगता है कि आप समय दे सकते हैं ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन, जैसे मान लीजिए आपने लैंड लिया तो साल से डेढ़ साल दो साल लगेगा उसे कंस्ट्रक्शन करने में, तो किसी न किसी का लुक आफ्टर चाहिए जिसके निगरानी में वो सारा का सारा कंस्ट्रक्शन हो सक हो सके, वहाँ पे क्वालिटी आप देख सके किस तरीके से काम हो रहा है। तो अगर आपके पास समय है इस चीज़ के लिए, प्लस वहाँ पे जैसे सिक्योरिटी इश्यूज़ कई बार होते हैं तो उसे भी आप देख लें कि क्या वहाँ पे सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं या फिर सब कुछ ठीक है। अगर ज़्यादा मात्रा में लोग रह रहे हैं, आपको केवल कंस्ट्रक्शन कराने के दौरान वहाँ पे जाना है, पानी की क्या सुविधा है, सीवर लाइन है कि नहीं है, ये सब चीज़ें आप एसेस करके आप ज़मीन पे अगर घर बनाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके लीगल पेपर भी देख लीजिए, आपके नाम पे सात बारह होगा कि नहीं होगा ये भी देखिए, आर जोन में है कि नहीं है, क्योंकि तमाम कंस्ट्रक्शन आज की डेट में शेती ना विकास जोन यानी कि गुंठेवारी में हो रहा है, तो उसे भी एसेस कर लें। कल को ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पैसे लगा भी रहे हैं, डर की भी भावना आपके मन में बनी हुई है और आपको यह भी लग रहा है कि फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, तो सारी चीज़ें एसेस कर लें। ये एक प्रॉब्लम रहती है लैंड खरीदने के बाद घर बनाने में। फ्लैट लेने में यह है, एक तो सिक्योर रहता है, एक ही साथ बन के चीज़ें मिल जाती हैं। हाँ, यह ज़रूर है कि आपको अपनी ज़मीन, अपना छत खुद का नहीं मिलता है, लोन भी कई बार ज़्यादा लेना पड़ता है क्योंकि महंगे होते हैं और आपको लगता है कि ज़मीन लेके उससे बड़ा घर बनाया जा सकता है उससे कम पैसे में, तो दोनों चीज़ों को एवेलुएट कर लीजिए। इस पे हमने एक कंपैरेटिव एनालिसिस भी आप लोगों के सामने रखा हुआ है, उसका आई बटन पे चला देते हैं वीडियो, एक बार आप उसे भी देख लें। फिर भी आपके मन में कोई दुविधा है तो हमें क्वेरी कंसर्न फॉर्म के जरिए बताइए या फिर कमेंट करके बता सकते हैं। आशा करते हैं साथियों आप सभी को SaudaGhar का प्रयास पसंद आ रहा होगा। यदि पसंद आ रहा है तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, जिससे आपको तमाम जानकारियाँ मिलती रहें, हमें प्रोत्साहन भी मिलता रहे। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।